नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीरपरिचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहधि महतो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहां लेसुन का मुरभा है एक विशेश और शदि आईए जानते हैं इसके गुनों के बारे में लेसुन तो अपने आप में क कि यह कैसे बनाया जाता है और इसके क्या क्या लाब हमको मिलते हैं चलिए जानते हैं इस महत्वपू जानकारी के बारे में लेसुन का मुरब्बा बनाने का सबसे पहले तो तरीका जानते हैं लेसुन का मुरब्बा तयार करने के लिए आपको 600 ग्राम अच्छी क्वालिटी क का लहसुन लेना है और एक किलो च्छते का तूड़ा गया शहद लेना है यानि कि शुद्ध शहद सबसे पहले लहसुन को छील कर उसके एक एक कली को अलग अलग कर लें और उनको लगबख 1500 ग्राम आयतन के साफ कांच के मरतबान यानि कि बरतन में डाल करके उसमें शहद भर दें और इसको चला करके ढखकन को टाइट बंद करके एक महीने के लिए रख दें संभव हो तो इसको अपने घर में आटे के कनस्तर में दबा कर रख दें तो और भी अच्छा मुरबबा तयार होता है एक महीने के बाद इस मरतबान को आटे के कनस्तर से बाहर निकालने और इस तरह से अपना बनाया गया लहसुन वाला मुरबबा तयार हो जाएगा आपका इसके बाद इसकी सेवन वीधि आये जानते हैं इस मुरब्बे को मौसम के हिसाब से मातरा घटा बढ़ा कर सेवन किया जाता है गर्मियों के मौसम में इस मुरब्बे में से एक कली लहसुन और आधा चमच शहद का सुबह और ऐसे ही शाम को सेवन करना है सरदियों के मौसम में तीन कली लहसुन और एक चमच शहद का सेवन सुबह और शाम को किया लहसुन का मुरब्बा सेवन करने से क्या क्या लाव मिलता है अब यह जानते हैं लहसुन के मुरब्बा सेवन करने से हमारे शरीर को कई सारे लाव मिलते हैं इन लावों की जानकारी हम आपको अपने इस वियों के माध्यम से दे रहे हैं इसके सेवन से शरीर में पैदा होने वाले वात के रोग जैसे की जोडों का दर्द मान स्पेश्यों में खिचाव और जक्रन नसों की कमजोरी इत्यादी रोग नश्ट होते हैं इसके सेवन से शरीर के बढ़ाने में इस मुरब्वे का बहुत अच्छा लाब होता है इसके सेवन से पूरुषों के स्तंभन शक्ति बढ़ती है लहसुन का मुरब्वा सेवन करने वाले की त्वचा चर्म रोगों से मुक्त हो जाती है और चेहरे पर एक विशिष्ट आभाउत पन्न होती है पेट म आपके आयरुवेदिक चिकित्सक के परामर्श के बाद ही इनको प्रयोग करने की हम आपको सलाह देते हैं ध्यान रखें कि आपका चिकित्सक आपके शरीर और रोगों को सबसे बहतर धंग से समझता है और उसकी सलाह का कोई विकल्प नहीं हो सकता है लहसुन का मुरब्व बनाने और उसके सिवन करने से मिलने वाले लाभों की जानकारी वाला या हमारा वाई सुबर अच्छा और लाभकारी लगा हो तो क्रिपया इसको लाइक और सेयर भी आप करें ताकि और लोगों को भी ये जानकारी प्राप्त हो सके तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानक तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों